Hello friends, welcome to back my channel. तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको आ, कैसे अपने फ़ोटो पर जो है डेट कैसे डाल सकते हैं, या अपने फ़ोटो पर आप डेट और नाम दोनों चीज़ें कैसे आप लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत करना, लास्ट तक देखना ताकि आपके फ़ोटो के ऊपर जो है डेट आप आसानी से डाल सकें और बिल्कुल ईजिली आप डाल सकें और आपका फॉर्म जो है कभी भी रिजेक्ट ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन, आपके पास एक एप्लीकेशन होता है, वो कौन सा होता है, पेंट। आपको यहाँ पर लिख लेना है P A I N T. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पेंट वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पर खुल चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पर जब ये आपका पेंट वाला जो ऑप्शन खुलेगा, इसके बाद आपको क्या करना है, आपको जो फ़ोटो है आपको वहाँ से फाइल से उठा के ले आना है। उसको फाइल पर क्लिक करना है, आपको यहाँ से ओपन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने जिस फाइल में वो वाला फ़ोटो जो आपने सेव करके रखा हुआ है आपने उसे वहाँ से उठा लेना है। तो देखिए, मैंने जैसे यहाँ पर अपना फ़ोटो जो था वो यहाँ पर ले आया हूँ। अब मुझे कैसे इसको रिसाइज़ करना है मैं आपको अभी बताऊँगा। आप इसको थोड़ा सा नीचे ड्रैग कर लीजिए। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने पहले इसको क्या किया, फ़ोटो यहाँ पर लाया, उसके बाद आपको यहाँ से मैंने नीचे से जो है इसको थोड़ा सा इसको जूम इन किया। पहले जूम इन आउट करने से फ़ोटो देखो आप कितना बड़ा फ़ोटो बन रहा है। अब इसको मैंने जूम इन करना है, इसको जूम इन किया। अब इसके बाद आप देख सकते हैं फ़ोटो मेरा छोटा सा, अब मुझे पूरा फ़ोटो दिख रहा है मेरा, क्या मुझे कितना सा फ़ोटो रखना है। उसके बाद आप मुझे डेट जो है वो कैसे इस पर लिखनी है, आपको नीचे ऊपर लास्ट में दिख रहा होगा, ये पेंसिल वाला ऑप्शन दिख रहा होगा फ्रेंड्स, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। पहले आपको फ्रेंड्स ये सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पे सेलेक्ट, यहाँ पर जाने के बाद आपको ए वाला ऑप्शन जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ये वाला यह बॉक्स आ चुका है जिसमें हमें लिखना है। यहाँ से आपको इसे खींच कर थोड़ा सा आगे कर लेना है, अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर डेट जो है मेंशन कर लेनी है, आपकी जो भी डेट लिखनी है आपको। फॉर एग्जांपल मैंने आज की डेट लिखनी है सेवनटीन। यहाँ से थोड़ा सा साइज़ बढ़ा लेना आपको, जो आपका अल्फ़ाबेट जो आपको लिख रहे हो उसका थोड़ा सा साइज़ जो आप बढ़ा सकते हैं यहाँ से।
आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने बिल्कुल जो इसका साइज़ था उसे मैंने बढ़ा लिया है। अब मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ अपने हिसाब से। मुझे सेंटर में डेट लिखनी हुई तो मैंने इसको एडजस्ट कर लिया है सेंटर में फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं फ़ोटो के ऊपर जो डेट थी वो भी मेंशन हो चुकी है। अब मेरे फ़ोटो के ऊपर जो डेट थी, अगर मुझे नाम लिखना होगा यहाँ पे तो नाम भी मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ। इसके आगे फॉर एग्जांपल अगर आपको नाम लिखना है, नीचे कुछ भी नाम लिखना है, जैसे अगर आप यहाँ से टाइप कर सकते हो आपका जो भी नाम है फॉर एग्जांपल के लिए, तो आप देख सकते हैं आपको समझ आ रहा होगा कि कैसे कैसे आपको जो है एडजस्ट करना है। फिर आपको यहाँ से कर लेना है, इसको रिसाइज यहाँ से कर लेना है। फिर अगर आपका ये सब हो गया है, फिर उसके बाद अगर आपको क्रॉप करने की ज़रूरत है कि आपका जो साइज़ है वो कुछ ज़्यादा हो रहा है, फिर आपको क्रॉप कैसे करना है तो मैं चलिए आपको दिखा देता हूँ। आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे जाना है, उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ से आपने फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है। आपको जितना सा फ़ोटो आपको चाहिए आप उतना सा फ़ोटो सेलेक्ट कर लीजिए। तो देख सकते हैं मैंने इतना सा फ़ोटो सेलेक्ट किया। फिर आपको यहाँ से राइट क्लिक कर लेना है। आपका जो माउस है उससे आपको राइट क्लिक कर लेना है। आपको क्रॉप वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, क्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक किया। आप देख सकते हैं मेरे फ़ोटो का साइज़ था जो बिल्कुल एडिट हो चुका है। अब मुझे कैसे इसको जो है इसके ऊपर जो डेट भी मेंशन कर लिया, अब इसको मुझे कैसे सेव करना है। आप यहाँ से इसको फाइल पर जाना है। फाइल पर जाने के बाद आपको यहाँ पर दिख रहा होगा सेव एंड सेव एज का ऑप्शन, तो आपको सेव एज पर आपको जो है कर लेना है, इसको सेव एज पर जाना है। उसके बाद आपको अपनी फाइल में चले जाना है जहाँ पर आपको इसे सेव करना है। चलिए फ़िलहाल के लिए मैं आपको यहाँ पर किसी नाम से सेव करके देता हूँ। यहाँ पे मैंने पी एच के नाम से ये फाइल सेव कर ली है। फिर आपको नीचे दिख रहा होगा सेव, यहाँ पर क्लिक कर लेना है आपको। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ से सेव कर लिया है। चलिए मैं दोबारा से चेक करता हूँ। ये पी एच नाम की जो मैंने फ़ाइल थी वो सेव की हुई थी। आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा फ़ोटो जो है वो बिल्कुल उसके ऊपर जो डेट है वो लिखी हुई है और फ़ोटो बिल्कुल मुझे क्लियरली दिख रहा है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल फ़ोटो जो है एडिट हो चुका है और इसके ऊपर डेट जो है वो भी मेंशन हो चुकी है। आपको कुछ भी नहीं करना है फ्रेंड्स, आसानी से आपने फ़ोटोज़ को बिल्कुल आपने एडिट कर लिया है, इसलिए ऐसे ही करना है। अगर फ्रेंड्स आपको और भी इसी तरह की वीडियो चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thank you for watching the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।